भाइयों, जो हमारी आज की वीडियो है, भाइयों, आज की वीडियो rotavator के ऊपर है और ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। तो भाइयों, आज जो इसके rotavator के ऊपर जो बात करेंगे वो ये करेंगे आप rotavator की गरारी कैसे चेंज कर सकते हो। और आपने एक चीज़ देखी होगी कि कुछ छोटे ट्रैक्टर भी, मान लो तीस एच पी या बत्तीस एच पी के ट्रैक्टर भी बहुत ही अच्छे तरीके से rotavator खींचते हैं। जो सात फीटा rotavator है बहुत ही अच्छे तरीके से खींचते हैं। और कुछ ट्रैक्टर ऐसे होते हैं कि भाई पैंतालीस एच पी का ट्रैक्टर है, पचास एच पी का ट्रैक्टर, लेकिन फिर भी rotavator पे वो उनका बहुत जोर लगता है। तो भाई वो सारा खेल चक्करों का, गुरारिया का है। तो इस वीडियो में आपको सारा कुछ बता देंगे। और भाइयों एक चीज़ मैं आपको, आपको और बताऊंगा, कुछ ट्रैक्टरों में इकोनॉमी पीटीओ और पावर पीटीओ का ऑप्शन होता है और कुछ में लाइव पीटीओ होती है। तो भाइयों कई बार ऐसा होता है कंपटीशन में मतलब कि सिर भिड़ जाते हैं, वो कहता है कि भाई मेरा ज़्यादा जोर लगावेगा ट्रैक्टर या तेरा ज़्यादा जोर लगावेगा। तो भाई उसमें क्या होता है, जिस ट्रैक्टर में इकोनॉमी पीटीओ और पावर पीटीओ का ऑप्शन होता है वो ट्रैक्टर जीत जाता है। भाइयों वो क्यों जीत जाता है मैं आपको वो भी इस वीडियो में बता दूंगा। बता दूंगा मैं आपको उसका फॉर एग्जांपल ही दे देता हूँ। मान लीजिए कि आपके पास महिंद्रा पाँच सौ पिछहत्तर है और जॉन डियर का इक्यावन सॉरी पचास पैंतालीस, जो कि पैंतालीस एच पी का ट्रैक्टर है, आपके पास वो है। तो भैया दोनों में फ़र्क क्या है? फ़र्क ये है कि पाँच सौ पचहत्तर में लाइव पीटीओ हो जो कि अट्ठारह सौ पे पाँच सौ चालीस निकालेगी, जबकि जॉन डियर में क्या है, जॉन डियर में आपको पावर पीटीओ मिल जाएगी जो कि इक्कीस सौ रेटी, इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम या बाईस सौ रेटेड आरपीएम पे पाँच सौ चालीस निकालेगा। तो भाई वहाँ पे सीधा सीधा ये मान लो कि चार सौ चक्करों का फ़र्क है कि अगर आप दोनों को सेम चक्करों पे भी चलाओगे तो जो पाँच सौ पचहत्तर है वो rotavator को ज़्यादा तेज़ी से घुमाएगा अगर सेम आरपीएम पे भी चलाओगे। सपोज करो अट्ठारह सौ पे भी चलाया, अट्ठारह सौ को ही जॉन डियर को, जॉन डियर को चलाया और अट्ठारह सौ पे ही पाँच सौ पचहत्तर को चलाया, तो पाँच सौ पचहत्तर का तो लाइव पी टू है वो तो अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ पे पाँच सौ चालीस निकाल देगा। लेकिन जॉन डियर क्या करेगा, जॉन डियर की जैसे अट्ठारह सौ चक्कर करोगे तो वो साढ़े चार सौ चक्कर भी नहीं निकाल पाएगा। तो इसलिए जो उसका इंजन है वो मतलब कि वो दाव में नहीं आने का। तो भाइयों इस सिचुएशन पे आके जो जिन भाइयों को नहीं पता होता कि हमारे साथ क्या खेल खेला गया, तो भाइयों उन भाइयों के लिए वीडियो बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी। तो भैया सबसे पहले आपको बताता हूँ मैं कि ये चक्कर होते हैं ये कैसे इसको मेजरमेंट करते हैं। तो भाइयों जो ट्रैक्टर के मान लो पाँच सौ चालीस चक्कर है, ठीक है जी, मान लो सॉरी ट्रैक्टर के नहीं मतलब ट्रैक्टर की जो पीटीओ है इसके अगर पाँच सौ चालीस चक्कर है, पाँच सौ चालीस बार ये rotavator को घुमाएगी, ये जो कपलिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो आपका जो rotavator का ये ब्लेड रोल है, ये कुछ भाई कहते हैं ना कि मेरे मेरे rotavator के एक सौ तिरासी चक्कर हैं या दो सौ छः चक्कर हैं, तो ये समझ लो कि जब आपकी पीटीओ ट्रैक्टर की पीटीओ दो पाँच सौ चालीस बार घूमेगी तो ये ब्लेड वाला जो रोल है ये एक सौ तिरासी बार घूमेगा। ठीक है भाइयों। और कौन सी गरारी पे कितनी बार घूमेगा वो इस वीडियो में आपको बता दूंगा। सबसे पहले वही बात कर लेते हैं।
और भाइयों, एक बात और बतानी थी सॉरी ट्रैक्टर बोल रहा हूँ मैं, ये rotavator के ऊपर जो ये चिट लगी होती है, जो डिस्क्रिप्शन चिट होती है, ये प्लेट जिसे बोल देते हैं, इसके ऊपर देखो आप लिखा होता है कि इसका वज़न भी लिखा होता है दो सौ सॉरी चार सौ अट्ठाईस किलो इसका वज़न है मतलब कि चार क्विंटल अट्ठाईस किलो इसका वज़न है। और इसकी जो साइज़ कैपेसिटी है मतलब कि कितने एचपी का ट्रैक्टर इसे चलाएगा तो सात फीटा rotavator को पचपन से साठ एचपी का ट्रैक्टर चलाएगा, जबकि आप पैंतालीस और पचास एचपी में चलाते हो, वो सारा गरारी को खेल है, वो इसलिए चलता है। और भाइयों, इस वीडियो में आपको मैं एक और चीज़ बता दूँ कि कौन से rotavator की आप गरारी चेंज कर सकते हो। तो भाइयों, ये जो मॉडल है, ये सोनालिका का चैलेंजर मॉडल rotavator है और आप इसकी ही गरारी चेंज कर सकते हो क्योंकि इसमें मल्टी स्पीड गियर बॉक्स है। आप उसी rotavator की गरारी चेंज कर सकते हो जिसमें मल्टी स्पीड गियर बॉक्स होता है भाइयों। वो देखने में पता लग जाता है ये काफ़ी बड़ा होता है, वो जो सिंगल स्पीड गियर बॉक्स होता है वो छोटा होता है भाइयों। तो भाइयों, अब बात करते हैं गरारी कौन कैसे कैसे चेंज होती है। तो भाइयों, आप ये देख रहे हो कि ये ये टापा खोलते ही आपको यहाँ पे दो गरारी मिलेगी। इसको ए नंबर बोलते हैं, इसको बी नंबर बोलते हैं। तो भाइयों बी एक, एक बात आप ध्यान रखना, जो भी कपलिंग पीटीओ की ट्रैक्टर के पीटीओ की तरफ़ से आएगी वो बी नंबर गरारी होगी, ये ध्यान रखना। ए नंबर गरारी वो होती है जो rotavator के क्राउन पिनियन से जुड़ी होती है। भाइयों यहाँ पे ना क्राउन पिनियन होता है rotavator का, ये पूरा क्राउन होता है यहाँ पे अंदर, और यहाँ से यहाँ इसके अंदर पिनियन लगा होता है, ठीक है भाइयों। ए नंबर गरारी rotavator की पिनियन से जुड़ी होती है और बी नंबर गरारी rotavator की ट्रैक्टर की पीटीओ से जुड़ी होती है, ये बात ध्यान रखना भाइयों। और भाइयों अब बात करते हैं कि इसके चक्रों की, ठीक है जी। मैं आपको एक बार उससे पहले ये बता दूँ कि ये वाली गरारियाँ हैं, ये कौन सी गरारियाँ होती हैं, ये वाली, ये इधर दिखा देता हूँ भाइयों। ये यहाँ पे आ, तेल वगैरह डलता है, ये वाली गरारियाँ होती हैं बीस पैंतीस अट्ठाईस, इसमें बीस दंती गरारी होती है, इसमें पैंतीस बीच में और नीचे वाले में अट्ठाईस, ठीक है जी। और आप आपको दिखाते हैं कौन सी आ, कौन सी गरारी पे कितना चक्कर निकालेंगे, ठीक है जी। तो ये देख लीजिए आप, सारा यहाँ पे दे रखा है। ये बी नंबर होती है जो कि गरारी ट्रैक्टर वाली पीटीओ से अटैच होती है, ठीक है जी। ए नंबर होती है जो rotavator के क्राउन पिनियन से अटैच होती है। तो भैया सबसे पहली जो गरारी आती है वो आती है जो सबसे कम चक्करों वाली होती है तेरह बाईस की, जिसमें कि पाँच सौ चालीस जो चक्कर वाला ट्रैक्टर निकालेगा उसको तो दे ही नहीं रखा, क्योंकि बहुत कम चक्कर निकालेगा, ऐसे निकालेगा एक सौ तीस के आसपास। तो वो तो इन्होंने मेंशन ही नहीं कर रखा, इन्होंने सीधा मेंशन कर दिया कि एक हज़ार आर पी एम पे वो दो सौ अड़तीस चक्कर निकालेगा, जो कि आपने देखा होगा कहीं कि आइसर एक सिलेंडर भी rotavator खींच रहा है, तो भाई उसमें ये वाली गरारी होती है।
तेरह बाईस की। उसके बाद आता है भाई पंद्रह बीस की गरारी, जो कि एक सौ तिरसठ चक्कर निकालेगी। और उसके बाद आता है सोलह उन्नीस की गरारी, जो कि एक सौ तिरासी चक्कर निकालेगी, जो कि इस rotavator में है। ये निशान लगा रखे हैं भाई, ठीक है। उसके बाद आता है सत्रह उन्नीस की, सॉरी सत्रह अट्ठारह की गरारी, दो सौ छः चक्कर निकालेगी, ठीक है। उसके बाद आइए भाई ये, भाई अट्ठारह सत्रह की गरारी। देखो सत्रह अट्ठारह और अट्ठारह सत्रह में काफ़ी फ़र्क है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है भाइयों आपको, ठीक है जी। उसके बाद आता है उन्नीस सोलह की गरारी, जो कि एक सौ उनसठ चक्कर निकालेगी, जो कि कम से कम भी साठ एच का ट्रैक्टर चाहिए इसे चलाने के लिए, सात फुटा rotavator के लिए, rotavator पर अगर उन्नीस सोलह की गरारी है। और अगर सबसे लास्ट में अगर बीस उन्नीस, बीस पंद्रह की गरारी है तो भाई दो सौ इक्यानवे चक्कर निकलेंगे। मुझे लगता है कि कम से कम भी अस्सी नब्बे एच का ट्रैक्टर चाहिए इसे चलाने के लिए, उससे कम ये नहीं चला पाएगा, ठीक है जी। और भाइयों, तो भाइयों सारा जो खेल है वो rotavator के चक्करों गरारी के ऊपर डिपेंड है। आप छोटे से छोटा rotavator पे बड़े से बड़ा ट्रैक्टर भी बंद कर सकते हो और बड़े से बड़ा rotavator पे भी छोटा सा ट्रैक्टर बंद नहीं हो सकता। सारा का सारा गरारियों का खेल है। और भाइयों अगर कोई चीज़ इसमें रह गई हो जो कि मेरे से गलत बताई गई हो और जो कि आप इस, इसके बारे में जानना चाहते हो तो भाइयों कमेंट में बता दियो। अगर वो कमेंट में बताने वाली चीज़ होगी, छोटी सी चीज़ होगी, तो मैं आपको कमेंट में उसका रिप्लाई कर दूंगा। अगर वो थोड़ा सा बड़ी चीज़ होगी कि कमेंट में नहीं बता सकती तो आ, बता सकता, तो मैं आपको उसकी एक छोटी सी अलग से वीडियो बना के दिखा दूंगा। तो भाई एक चीज़ और बताता हूँ, थोड़ी सी चीज़ रह गई थी, जो नीचे की जो तीन गरारियाँ हैं ना भाइयों, ये जिसमें दो सौ इकतीस चक्कर निकलते हैं और दो सौ उनसठ और दो सौ इक्यावन, भाइयों ये तीनों गरारियाँ सुपर सीडर में काम आती हैं, rotavator में ये काम नहीं आती क्योंकि सुपर सीडर में ज़्यादा चक्कर चाहिए भाइयों। तो भाइयों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, कोई कमी रह गई हो तो आप मुझे बता सकते हो।